Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे पलवास डायनेस्टी और इस सेशन में हम एमसीक्यू भी कवर करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। अब पलवास ने किसको रिप्लेस करा था? इक्ष्वाकु डायनेस्टी को। और यहाँ पर अगर हम एक चीज़ समझें, जो पलवास हैं उन्होंने अपना अंपायर कहाँ पर एस्टेब्लिश किया था? Southern Andhra Pradesh and northern Tamil Nadu वाले रीजन में। अब स्टार्टिंग के जो रूलर्स हैं पलवास के, जैसे वीरा कुर्छा, विष्णु गोपा सेकंड, सिम्हावर्मन थर्ड, ये इतने इंपॉर्टेंट रूलर है नहीं, क्योंकि इनके समय में जो अंपायर है वो बहुत ही लिमिटेड एरिया तक सीमित था। आप ऐसे समझ लो, जहाँ से पलवास बिलोंग करते थे उस एरिया को कहा जाता था लैंड ऑफ क्रीपर्स या फिर टोंडाई लैंड। उस रीजन या उस रीजन के आसपास वाले रीजन में इन्होंने अपने आप को एस्टेब्लिश करना शुरू करा। फिर एक रूलर आए जिनका नाम था सिम्हा विष्णु, और सिम्हा विष्णु ने ही बेसिकली इक्ष्वाकु डायनेस्टी को हराया था और हराने के बाद अपने आप को एस्टेब्लिश किया था southern Andhra Pradesh and northern Tamil Nadu वाले रीजन में। पलवास की जो कैपिटल थी वो कौन सी हुआ करती थी? कांची, जिसको आज की डेट में हम कांचीपुरम कहते हैं। और इक्ष्वाकु डायनेस्टी को हराकर सिम्हा विष्णु ने एक टाइटल अडॉप्ट करा था अवानी सिम्हा, जिसको हम लॉयन ऑफ द अर्थ भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर पलवास ने बहुत सारा लैंड ब्राह्मण्स को ग्रांट के तौर पर दिया। अब ये जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त हुई? देखिए पलवास के समय में जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं वो कॉपर प्लेट पर इंस्क्राइब करवाए जाते थे और इसी वजह से हम जान पाए कि इन्होंने बहुत सारा लैंड ब्राह्मण्स को एज अ ग्रांट के तौर पर दिया था। अब यहाँ पर पलवास के बहुत सारे रूलर हैं और बहुत सारे रूलर हमने इस स्लाइड पर मेंशन भी नहीं करे, तो आपको सभी रूलर्स याद नहीं रखने। जैसे हमने चालुक्यास में इंपॉर्टेंट वन कवर करे थे और आपने गुप्तास में भी देखा होगा, वहाँ पर भी मैंने आपको फाइव रूलर ही कवर करवाए थे एंड मौर्यंस में भी हमने तीन रूलर ही पढ़े थे। ऐसे ही हम पलवास में इंपॉर्टेंट रूलर ही कवर करेंगे। तो फर्स्ट रूलर है महेंद्र वर्मन फर्स्ट। इनका रेन भी आपने याद रखना है फाइव नाइन्टी से लेकर सिक्स थर्टी एडी। अच्छा, एक क्वेश्चन तो यही पूछा जाता है कि महेंद्र वर्मन फर्स्ट के समय में नॉर्थ इंडिया में कौन रूल कर रहा था? हर्षवर्धना। और हर्षवर्धना से रिलेटेड हम एक सेशन ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, काफ़ी डिटेल में हमने पुष्यभूति डायनेस्टी या फिर वर्धना डायनेस्टी बात एक ही है, उसको कवर किया था और वहाँ पर मैंने हर्षवर्धना से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे कवर करवा दिए थे। होपफुली वो सेशन आपने देख लिया होगा। अगर आपने वो सेशन अभी तक नहीं देखा है तो कंसेप्ट ऑफ HISTORY की प्लेलिस्ट में जाकर आप एक्सेस कर सकते हैं। अब देखिए Harshavardhana and Mahendra Varman first and Pulakeshin second, ये जो तीनों रूलर हैं इनके नेम आपने याद रखने हैं। और पुलाकेशिन सेकंड ने महेंद्र वर्मन फर्स्ट को भी हराया था एंड हर्षवर्धना को भी हराया था नर्मदा रिवर के नियर अबाउट। और जितने भी रचनाएं होती हैं राजा महाराजा की, जैसे हर्षवर्धना के समय में भी हमने देखा था कि इन्होंने तीन प्ले लिखे हैं। ऐसे ही देखिए महेंद्र वर्मन फर्स्ट काफ़ी अच्छे पोएट थे, म्यूजिशियन थे और इन्होंने लिखा था माता विलासा प्रहसनम, तो ये आपने यहाँ पर याद रखना है। और पुलाकेशिन सेकंड ने जब इनको हराया तो इनका नॉर्थन प्रोविंस सारा का सारा एक्वायर कर लिया था। और महेंद्र वर्मन फर्स्ट ने ही बेसिकली केव टेम्पल्स बनाने की शुरुआत करी थी। और कौन सा टेम्पल इन्होंने बनवाया था? महाबलीपुरम। और यहाँ पर आपने याद रखना है एक पलावरम टेम्पल और एक आपने यहाँ पर याद रखना है कोकर्नेश्वरा टेम्पल और एक थिरुकोकर्णम ऑफ पुदुकोटी जो तमिलनाडु में है वो टेंपल भी इन्हीं के द्वारा बनाया गया था। होपफुली यहाँ पर मैंने सभी के नाम सही लिए हैं, एक बार आप इसको गूगल भी कर लेना और साथ साथ आपने एक दो बार ये सभी के सभी टेम्पल्स और जितनी भी रचनाएं होती हैं वो लिख कर देखनी है, तभी आपको याद रहेगा। नहीं तो बहुत सारे रूलर्स हैं, उनकी रचनाएं हैं और उनके द्वारा बनाए गए जो टेम्पल्स हैं वो हमें ऐसे यहाँ पर याद नहीं रहेंगे। अब देखिए नेक्स्ट रूलर है नरसिम्हा फर्स्ट। अब नरसिम्हा फर्स्ट ने अपने फादर का बदला लिया और पुलाकेसिन सेकंड को हरा दिया 642 एडी में। इवन पुलाकेसिन सेकंड की डेथ ही हो गई थी। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पर, नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने किसकी हेल्प से पुलाकेसिन सेकंड को हराया था? तो आपने याद रखना है श्रीलंकन किंग मनावर्मा, मना वर्मा। तो यहाँ पर ये श्रीलंकन किंग है जिनकी हेल्प से नरसिम्हा फर्स्ट ने बेसिकली किसको हराया था? पुलाकेसिन सेकंड को। और पुलाकेसिन सेकंड को हराने के बाद जो चालुक्य डायनेस्टी की कैपिटल हुआ करती थी वतापी, उसको ही एक्वायर कर लिया था और एक्वायर करने के बाद एक टाइटल अडॉप्ट करा था वतापी कोंडा। और वतापी कोंडा का मतलब क्या होता है? कंक्वेयर ऑफ वतापी। अब यहाँ पर देखिए इन्होंने चोलास को भी हराया, चेरास को भी हराया, पांड्यास को भी हराया एंड कलाब्रास को भी हराया और कम्प्लीटली साउथ वाला रीजन एक्वायर कर लिया था। और इन्होंने अपनी टू नेवल एक्सपेडिशन भेजी श्रीलंका में। और क्यों भेजी थी? देखिए उस समय श्रीलंकन किंग पर अटैक कर दिया था और श्रीलंकन किंग कौन थे? मना वर्मा। और हालांकि यहाँ पर मना वर्मा हार गए थे और हारने के बाद एज अ रेफ्यूजी रहे थे। और किसके एम्पायर में रेफ्यूजी रहे थे? नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट। अब अभी के लिए हम नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट को ही डिस्कस कर रहे हैं ना, तो इनके समय में ये रेफ्यूजी रहे थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने याद रखना है। और नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने एक टेम्पल कंस्ट्रक्ट करवाया था, पंच पांडवा रथ टेम्पल, जो कि आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? महामलापुरम। और महामलापुरम को हम बेसिकली महाबलीपुरम भी कहते हैं। और इन्हीं के एम्पायर में हेंग सांग ने विजिट किया था 640 एडी में। और कहाँ पर विजिट किया था? कांची में। नेक्स्ट रूलर है नरसिम्हा वर्मन सेकंड या फिर राजा सीमा, और इनका जो टेन्योर है वो है 695 से लेकर 722 एडी। अब इसके इन बिटवीन दो रूलर आए और ये दो रूलर याद करना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ये हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे जहां पर हम कवर करेंगे पलवास एंड चालुक्यास के बीच में जो 200 सालों तक कन्फ्लिक्ट रहा। अब देखिए यहाँ पर इस राजा से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इनका जो रेन था इस समय चालुक्यास की तरफ से कोई भी अटैक नहीं है हुए। और इन्होंने एक टेम्पल कंस्ट्रक्ट करवाया था कैलासानाथ, जो कि कांची में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेम्पल है और बहुत बार पूछा जाता है। और एक टेम्पल इन्होंने कंस्ट्रक्ट करवाया था शोर टेम्पल, ये कहाँ पर है? महामलापुरम में। और ये ये भी बहुत बार पूछा जाता है। और यहाँ पर नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट को महामाला भी कहा जाता है और महामाला जो रीज़न था उसको महाबलीपुरम इनके बाद से ही कंसीडर किया गया था। ये पॉइंट आपने याद रखना है। और देखिए नरसिम्हा वर्मन सेकंड के समय में ग्रेट स्कॉलर हुए थे इनके एम्पायर में दंदिन। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि दंदिन किसके एम्पायर में एक ग्रेट स्कॉलर थे? नरसिम्हा वर्मन सेकंड। और इन्होंने अपनी एम्बेसी चाइना में भेजी थी। ये क्वेश्चन तो बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि कौन से पलवा रूलर ने अपनी एम्बेसी चाइना में भेजी थी, नरसिम्हा सेकंड। और नरसिम्हा सेकंड या फिर आपको ऑप्शन में देखने को मिलेगा राजा सीमा।
तो बस इतना ही आपको यहाँ पर याद रखना है। बाकी देखिए कन्फ्लिक्ट क्या था पलवास एंड चालुक्यास। अब यहाँ पर एक रीज़न था और इस रीज़न को आप ऐसे समझ लो, जो तुंगभद्रा और कृष्णा रिवर के इन बिटवीन वाला रीज़न था, इसको दुआब वाला रीज़न कहा जाता था और काफ़ी हाई फर्टाइल लैंड था और इस लैंड को अगर कोई भी कब्जा लेता था तो उसका पूरा का पूरा एक तरह से आप ऐसे समझ लो होल्ड रहता था साउथ में और काफ़ी स्ट्रॉन्ग रूलर माना जाता था उनको। तो पलवास और चालुक्यास यहाँ पर 200 सालों तक आपस में इस रीज़न को लेकर लड़ते रहे। फिर हम जब मेडिवल HISTORY में देखते हैं विजयनगर अंपायर और बामनी किंगडम भी इसी रीज़न को लेकर आपस में एक दूसरे के आमने सामने हुए। तो ये रीज़न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए पलवास में हमने एक चीज़ पढ़ी थी, पुलाकेसिन सेकंड ने किसको हराया था, तो आपको पता होना चाहिए पुलाकेसिन सेकंड को हराया था नरसिम्हा फर्स्ट ने, और पुलाकेसिन सेकंड ने किसको हराया था, महेंद्र वर्मन फर्स्ट ने। अब ऐसे क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर विक्रमादित्य फर्स्ट है, इन्होंने बदला लिया था, ये चालुक्य रूलर हैं, और इन्होंने किसको हराया था, महेंद्र वर्मन सेकंड को। और महेंद्र वर्मन सेकंड को हराने के बाद इन्होंने तीन बार जो कांचीपुरम है उस पर अपनी आर्मी को भेजा और छः सात सालों के लिए कंप्लीट एरिया एक्वायर कर लिया। और उसके बाद विक्रमादित्य बहुत ही स्ट्रॉन्ग रूलर थे, इन्होंने चोला डायनेस्टी को हराया, पांड्या डायनेस्टी को हराया, केरला के जो किंगडम्स थे छुटपुट किंगडम्स उनको भी हराया। लेकिन इन्होंने अपनी जो अंपायर है उसको एक्सपेंड नहीं करा था, हराते थे और अपनी आर्मी को वहाँ पे डिप्लॉय रखते थे। और इनकी आर्मी कहाँ पर कौन से रीजन में होती थी, ये रीजन भी आपको पता होना चाहिए, तिरुचिपल्ली, होपफुली यहाँ पर मैं नाम से ही ले रहा हूँ। और विक्रमादित्य ने टाइटल अडॉप्ट करे थे ये सभी के सभी किंगडम्स को हराने के बाद। मेनली इनके लिए टारगेट क्या था, पलवास। तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि पलवास को हराने के बाद विक्रमादित्य ने कौन सा टाइटल अडॉप्ट करा था, सत्यश्राया या फिर श्री पृथ्वी वल्लभा। और ये क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि पल्लवास को हराने के बाद कौन सा टाइटल अडॉप्ट करा था, श्री पृथ्वी वल्लभा। अब यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, capital of the kingdom of Pallavas. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कांचीपुरम। तो यहाँ पर ऑप्शन डी के साथ आप जा सकते हैं। क्वेश्चन सेकंड क्या है, which of the following ruler was the founder of Pallava dynasty. अभी हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस करा था सिम्हा विष्णु, क्योंकि रियल फाउंडर थे और इनको बेसिकली फाउंडर कहा जाता है, तो ऑप्शन ए के साथ आप जा सकते हैं। एंड क्वेश्चन थर्ड है, which of the following Pallava ruler was a contemporary of Pulakeshin second. जैसे कि मैंने आपको बताया था ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हर्षवर्धना के कंटेम्प्रेरी कौन थे, पुलाकेसिन सेकंड के कंटेम्प्रेरी कौन थे। तो यहाँ पर आपको याद रखना है नरसिम्हा वर्मन भी थे और महेंद्र वर्मन भी थे। तो यहाँ पर both A and C option D के साथ आप जा सकते हैं। एंड आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो among the following build the Vaikuntha Perumal temple.
तो ये टेंपल किसने बनाया था? नंदी वर्मन ने। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। देखिए अब हम टॉपिक के साथ साथ तीन चार क्वेश्चन भी डिस्कस कर लिया करेंगे, जहाँ से आप टॉपिक को भी अच्छे से समझ पाएंगे और जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस क्वेश्चंस को भी आप अपने एग्जाम में, मतलब अगर आप एग्जाम में क्वेश्चन देखेंगे तो उसके लिए भी आप प्रिपेयर हो पाएंगे। तो आज के सेशन में इतना ही। होपफुली सेशन में जितने भी पॉइंट्स हमने कवर करे वो आपको समझ आ जाएगा और इन पॉइंट्स को आपने याद रखना है। जल्द ही आपको Telegram Channel पर पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.